हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? एक बार फिर स्वागत करते हैं आपके चैनल एम एन ACHIEVER पर। आज हम पढ़ेंगे अरस्तु, अरस्तु के बारे में, अरस्तु की नीतिमिमांसा, जो कि आप लोग पिछली क्लास में प्लेटो की नीतिमिमांसा देखे थे। हम अरस्तु को एरिस्टोटल भी कहते हैं, ठीक। तो आज हम अरस्तु की नीतिमिमांसा के बारे में पढ़ेंगे। पिछले दो लेक्चर में हम दो या तीन लेक्चर में हमने गांधी की नीतिमिमांसा को देखे, फिर उसके बाद हमने सुकरात, उसके बाद हमने प्लेटो, और फिर आज हम लोग आए हुए हैं अरस्तु के नीतिमिमांसा पर, ठीक। ऐसे तो कहा जाता है कि अरस्तु एथेंस का निवासी नहीं था, ठीक, एथेंस का ये नहीं था, था तो कहाँ का? ये अरस्तु जो था वो था, इनका जन्म जो था मैसिडोनिया में हुआ था। कहाँ? मैसिडोनिया में, ठीक। अरस्तु का जन्म मैसिडोनिया में हुआ था, ठीक। उसी तरह ये, यह एक महान, हम लोग कहें महान, जिस तरह से हम जानते हैं महान दार्शनिक था, उसी तरह से महान वैज्ञानिक भी था, ठीक। क्योंकि इनको अगर हम लोग देखें फादर ऑफ बायोलॉजी के भी नाम जानते हैं, क्योंकि इन्हें वनस्पति विज्ञान में बहुत ही रुचि थी, ठीक। तो आज हम उस चीज़ से जुड़े हुए चीज़ें नहीं कर, बात करेंगे। आज हम जानेंगे उनकी नीतिमिमांसा के ऊपर क्या विचार थी। जिस तरीके से अफ, अफ, जिस तरीके से हम, हम लोगों ने देखा, जिसे वह एक महान संयोजक था जिसने विभिन्न विज्ञानों की नींव रखी और उनका वर्गीकरण किया। जिस तरीके से उन्होंने क्या रखा, विज्ञान की भी नींव रखी, और साथ ही जिस तरीके से वनस्पति विज्ञान पढ़ते हैं, बायोलॉजी के दो भागों में बांटा जाता है, पता ही होगा, एक जूलॉजी और बॉटनी। तो वनस्पति विज्ञान के जनक किसी को अरस्तु को माना जाता है, जो कि बहुत ही इनकी रुचि, रुचिकर थी, ठीक। कहा जाता है कि अरस्तु का विचार इसके भी मानव आत्मा में जो कुछ भी है वो प्राकृतिक वस्तु में शुद्ध प्रतीक्षाएं हैं, अंत प्रकृति के वास्तविक संसार है, ठीक। इस तरीके से बहुत सारे उनके विचार थे। उन्होंने ऐसा ही बात की थी कि कहा, उन्होंने कहा था, अरस्तु ने कहा था कि अगर हम बात करें इस, इस, इस संसार में ऐसा कुछ भी नहीं, उन्होंने कहा था इस संसार में ऐसा कुछ भी नहीं जिसका इंद्रियों द्वारा पहले अनुभव न कर लिया गया हो, ठीक। उसी तरीके से तो आइए हम लोग जानते हैं, पहले नीतिमिमांसा को देखते हैं, ठीक। अरस्तु की नीतिमिमांसा। अरस्तु ने पहली बार, अरस्तु ने पहली बार नीति शास्त्र की व्यवस्थित रूप प्रदान किया। उसकी पुस्तक निकोमे, निकोमेकियन ethics, निकोमेकियन ethics नीति शास्त्र की पहली स्वतंत्र पुस्तक मानी जाती है।
हम लोग जितने भी दार्शनिक को पढ़े, उन दार्शनिकों में अरस्तु और सुकरात जब पढ़े हम लोग, तो उनमें देखे कि उन्होंने नीति शास्त्र विचार दिए, लेकिन एक व्यवस्थित रूप प्रदान नहीं किया था। और उसी तरीके से अरस्तु ने क्या किया, एक व्यवस्थित रूप प्रदान किया, एक उस पर पुस्तक भी रची जिसका नाम जिसका नाम है निकोमेकियन ethics, ठीक, जिसे हम नीति शास्त्र की पहली स्वतंत्र पुस्तक मानी जाती है, ठीक। उसी ने पहली बात स्पष्ट किया कि नैतिकता का संबंध व्यक्ति के सभी कर्मों से नहीं होता, बल्कि केवल संकल्प स्वतंत्र पर आधारित कर्मों से होता है। उन्होंने क्या कहा कि नैतिकता जो होती है वैसा नहीं, ऐसा नहीं है कि नैतिकता का संबंध व्यक्ति के सभी कर्मों पर आधारित होता है। वो सभी कर्मों पर आधारित नहीं, सिर्फ क्या होते हैं, संकल्प स्वतंत्र पर आधारित होते हैं, ठीक। उसके अनुसार दो प्रकार के कार्य स्वैच्छिक कर्म नहीं माने जा सकते हैं। पहले कार्य आपके देखिए क्या होता है, आप कोई कार्य स्वैच्छिक कर्म नहीं माना जा सकता, उसके अनुसार दो स्वैच्छिक कार्य कर्म नहीं माने जा सकते। पहले, जब आप कोई कर्म बाहरी दबाव की वजह से कर रहे हैं, बाहरी दबाव में किए गए कर्म, मतलब कोई ऐसा कर्म कर रहे हैं, चाहे कोई नैतिक कर्म कर रहे हैं, ऐसा कर्म कर रहे हैं जो कि आपको बाहरी दबाव करने के लिए प्रेरित कर रही है, तो वैसा कर्म को स्वैच्छिक कर्म नहीं माना जाए। परिस्थितियों के अनभिज्ञ होने के कारण किए गए कर्म, मतलब कि परिस्थितियों से अनभिज्ञ थे और कर्म कर दिए, तो ऐसे कर्मों को हम लोग क्या करेंगे, स्वैच्छिक कर्म के अंतर्गत नहीं रख सकते, ठीक। उसी बात अरस्तु की नीतिमीमांसा का मूल प्रश्न कि सर्वोच्च शुभ क्या है। उन्होंने क्या कहा, अरस्तु की बात थी कि वो सोचते थे कि आखिर सर्वोच्च शुभ क्या है, मतलब कि शुभ की बात करते हैं, लेकिन सबसे अति सबसे ऊंच ऊंच शुभ क्या है, हम शुभ किसे कहेंगे। प्लेटो ने शुभ के प्रत्यय को सर्वोच्च शुभ कहा था, जो इहलोक में ना होकर इससे परे है। प्लेटो के अनुसार इहलोक में मतलब सर्वोच्च शुभ जो था इहलोक में नहीं, कहाँ कहाँ पर है, इससे परे है। अरस्तु अपनी नीतिमीमांसा इहलोक की सीमित रखने के पक्षधर हैं, मतलब कि अरस्तु की जो नीतिमीमांसा है इहलोक पर ज़्यादा जोड़ देती है, ठीक। उसी तरीके से इहलोक पर पक्षधर है, ठीक। इसलिए उसका दावा है कि सर्वोच्च शुभ आनंद या कल्याण है। उन्होंने क्या कहा कि सर्वोच्च शुभ क्या है, आनंद और कल्याण ही है। क्या है, आनंद और कल्याण है। इसका प्रमाण यह है कि हम आनंद की कामना किसी लक्ष्य का साधन के रूप में नहीं करते, बल्कि उसे अपने आप में ही वांछनीय मानते हैं। मतलब कि यह कहा कि आनंद की कामना किसी लक्ष्य के साधन के रूप में नहीं करते, बल्कि वो क्या है, अपने आप में ही वांछनीय है, ठीक। उसने सब गुणों की परिभाषा देते हुए कहा कि सद्गुण मनुष्य की ऐसी अस्थायी मानसिक अवस्था है जो निरंतर अभ्यास के फलस्वरूप विकसित होती है। हमने क्या कहा कि अलग-अलग गुणों, अरस्तु द्वारा अलग गुण दिए गए, अरस्तु द्वारा अलग प्रकार के गुण दिए गए और अलग अलग लोगों द्वारा अलग अलग प्रकार के गुण दिए गए। तो जिस तरीके से उन्होंने क्या कहा कि उसने सब गुणों को परिभाषा देते हुए कहा कि सद्गुण मनुष्य की ऐसी अस्थायी मानसिक अवस्था है जो निरंतर अभ्यास के फलस्वरूप विकसित होती है। ऐसा नहीं कि एक का एक विकसित होती है और निरंतर अभ्यास के फलस्वरूप, जैसे कहता है ना, करत करत अभ्यास जड़मत होत सुजान, रसरी आवत जात शिल्प पड़त निशान। उसी तरीके से अभ्यास करते हुए वो क्या होती है, विकसित होती है और अस्थायी मानसिक अवस्था के तौर पर और बुद्धि द्वारा निर्धारित उसके स्वैच्छिक कर्म में व्यक्त होती है। और बुद्धि द्वारा अपने दिमाग से उपयोग करते हुए, बुद्धि का प्रयोग करते हुए वो स्वैच्छिक कर्म में व्यक्त होती है। ठीक, ये चीज़ हमने जाना। अरस्तु ने सद्गुण की परिभाषा के संबंध में मध्यम मार्ग का सिद्धांत, मध्यम मार्ग का सिद्धांत दिए, जो कि हम इन्हें इंग्लिश में डॉक्ट्रिन ऑफ मीन कहते हैं। क्या कहते हैं? Doctrine of, doctrine of mean, मध्यम मार्ग का सिद्धांत। ठीक, जिसके अनुसार जिसके, जिसके अनुसार प्रत्येक नैतिक सद्गुण, जिसके अनुसार प्रत्येक हुआ, ठीक है, प्रत्येक नैतिक सद्गुण दो अतिवादी दृष्टिकोण के बीच की अवस्था है। मतलब उन्होंने क्या कहा, जितने भी नैतिक सद्गुण हैं दो अतिवादी ना, दो अतिवादी दृष्टिकोण की बीच की अवस्था है। मतलब कि मध्यम मार्ग की बात कही जा रही है, मध्यम मतलब क्या, दो का बीच का रास्ता, दो लोगों के बीच का रास्ता, दो विचारों के बीच का रास्ता। ठीक, वहीं अगली बात कही, अरस्तु ने सद्गुण को दो वर्गों में विभाजित किया, एक बौद्धिक सद्गुण, एक को नैतिक सद्गुण कहा। अरस्तु ने दो भागों में विभाजित करते हुए कहा, एक बौद्धिक सद्गुण, एक को नैतिक सद्गुण। यह वर्गीकरण आत्मा के दो बौद्धिक, आत्मा के दो पक्षों बौद्धिक एवं भावनात्मक पर आधारित है। ठीक, इन्होंने क्या कहा, एक बौद्धिक सद्गुण, एक नैतिक सद्गुण, और जो दोनों पक्ष हैं एक बौद्धिक और एक भावनात्मक पर आधारित है। ठीक, आत्मा का भावनात्मक पक्ष इच्छाओं और वासनाओं से संबंधित है। ठीक, आत्मा का जो भावनात्मक पक्ष है वो भावना हो जो है वो क्या है, सिर्फ उसका इच्छाएं और वासनाएं से संबंधित होती है, जो पशु में भी होता है, लेकिन बौद्धिक पक्ष वह विशेष पक्ष है जो मनुष्य के शेष प्राणियों से बेहतर तथा अलग बनाता है। ठीक, मतलब कि जो बौद्धिक पक्ष है जो उसके पास, मतलब जैसे कहते हैं तर्क करने की क्षमता, ठीक, ठीक है, जैसे कहा अरस्तु ने यह अस्वीकार नहीं किया कि मनुष्य के पास एक सहज जन्म जन्मजात तर्क क्षमता होती है, जिसे हम बौद्धिक क्षमता कहते हैं, वो तर्क करने की क्षमता। वास्तव में अरस्तु के अनुसार यह तर्क है कि जो मनुष्य की अन्य जीवों से अलग पहचान का लक्षण है, किंतु जब तक हम किसी चीज़ का इंद्रियों से भान नहीं कर लेते तब तक हमारा तर्क पूरा खाली है, अंततः आदमी का कोई जन्मजात विचार नहीं। ठीक, जिस तरीके से उन्होंने क्या कहा कि जिस तरीके से एक कहानी हम बात करते हैं कि कहा जाता है कि कोई भी चीज़, ठीक है, मनुष्य अरस्तु के विचार था कि हम कोई भी चीज़ इंद्रियों से जब तक जितने भी संसार में जितने भी चीज़ें विद्यमान हैं हम उसे इंद्रियों से अनुभव कर सकते हैं और उसे हम तर्क के द्वारा उसे समझ भी सकते हैं। तो तर्क क्या है? हमारा बौद्धिक पक्ष है। तो वही कहा जाए बौद्धिक पक्ष वह है जो विशेष पक्ष है, जो मनुष्य के शेष प्राणियों से बेहतर तथा अलग बनाता है। बौद्धिक पक्ष की वजह से हम लोग क्या है, मनुष्य से अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ, मतलब अन्य जीवों से श्रेष्ठ और क्या है, अलग और बेहतर नजर आते हैं। ठीक, यही एक उनके एक एक उनके ऊपर देखें अरस्तु थे। अरस्तु के विचार थे कि आदमी स्वभाव से राजनीतिक जानवर है। कहा जाता है आदमी आदमी स्वभाव से, रुक जाइए थोड़ा, आदमी स्वभाव से राजनीतिक जानवर है। यदि हमारे चारों हमारे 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 चारों तरफ चारों ओर गई चारों ओर समाज न होता, समाज न हो तो हम असली आदमी नहीं हो सकते, इसका दावा है। मतलब हम समाज अगर हमारे बीच, जो कि समाज हम जिसे कहते हैं, समाज की परिभाषा हम के तौर पर हम इसे रखते हैं, बहुत सारी व्यवस्थाओं से चलने वाली व्यवस्था, ठीक। तो समाज अगर हमारे बीच ना हो तो हम लोग भी क्या है, एक जानवर है, जिसे हम उन्होंने अरस्तु ने क्या कहा, इसे राजनीतिक जानवर कहा। और, और समाज ना हो तो हम असली आदमी नहीं हो सकते, उसका दा, उन्होंने दावा किया, ठीक। और मनुष्य और जानवर के एक विशिष्ट लक्षण क्या है, अगर हम बात करें तो जानवर और मनुष्य में विशिष्ट लक्षण सिर्फ इतना ही है कि तार्किक ढंग से सोचने की क्षमता। मनुष्य के पास क्या है, तर्क करने की क्षमता है, ठीक है, तो ये सभी चीज़ें उन्होंने विचार, उनके नीति मीमांसा पर ऐसे विचार थे। ठीक, उसी तरीके से हम लोग बात करें तो अगर हम लोग जब हम क्लास करेंगे अलग से तो नीति मीमांसा अरस्तु के बारे में, अन्य विचारकों के बारे में, तो हम उस तरीके से कोरिलेट करते हुए पढ़ेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे। ठीक, अच्छे से मतलब ये भी खराब नहीं है, बस एक विचार लेकर चलें, नीति मीमांसा के विचार लेकर चलें। लेकिन अगर हम बात करें तो बात करेंगे अरस्तु के स्त्रियों से संबंधित विचार क्या थे, राजनीतिक विचार क्या थे, उन्होंने उसका योगदान कहाँ कहाँ है, कैसे कैसे है, क्यों है, इस तरीके से हम लोग पढ़ेंगे। ठीक, तो आज के लिए इतना ही। आप सभी को अगले क्लास में फिर से स्वागत रहेगा। तो कल अगले क्लास में हम लोग पढ़ेंगे बेंथम की नीति मीमांसा। ठीक, तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद आप सभी का।